नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से The Study Line में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग मौलिक कर्तव्य से संबंधित कुल 15 क्वेश्चंस को करेंगे, जो कि एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चंस किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं, ठीक है। और ख़ास करके ये क्वेश्चंस रिपीट होते रहते हैं बार बार, तो इस वीडियो को आप लोग अंत तक देखिए। एक छोटा सा वीडियो होगा लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है पॉलिटिकल साइंस का, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं आपको एक बार फिर से इन्फॉर्म कर दूँ आप लोगों के लिए कि जो बच्चे रोज़ न्यू न्यू जो जुड़ रहे हैं वो भी जा कर के टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम पे जाना है और वहाँ पे सर्च कीजिएगा सर्च बॉक्स में The Study Line ऑफिशियल और इनको ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। मैंने भी न्यू बनाया है तो अभी करीबन 1600 बच्चे जुड़े हुए हैं, तो आप लोग जा कर के जुड़ जाइए, ठीक है। और अगर आपको हमारा वीडियो देखना अच्छा लगता हो तब चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और बेल का आइकन दबाते समय उन्हें ऑल कर लीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपको करना है। सबसे पहला क्वेश्चन है आपके लिए, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य किस देश से लिया गया है? हमारे भारतीय संविधान में जो मौलिक कर्तव्य लिया गया है वो किस देश से लिया गया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए फ्रेंड्स, आप लोग यहाँ पे टोटल थर्टीन क्वेश्चंस, कितने थर्टीन क्वेश्चंस करने वाले हैं, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पे देखिएगा कि आप तेरह क्वेश्चंस में से कितना सही कर पाते हो, अपना स्कोर लास्ट में बताइएगा। साथ ही मैं छोटा मोटा जो है, यानी कि छोटे मोटे तौर पर मैं आपको एक्स्ट्रा नॉलेज भी देते चलूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपके सामने है मौलिक कर्तव्य। मौलिक कर्तव्य तो रूस से लिया गया है, लेकिन आपके सामने एक और आता है मौलिक अधिकार। तो मौलिक अधिकार जो है कहाँ से लिया गया है? तो अमेरिका से लिया गया है, ठीक है। इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा। मौलिक अधिकार के बारे में बोले तो अ से अमेरिका, अ से अधिकार, और मौलिक कर्तव्य के बारे में बोले तो रूस को, ठीक है, सोवियत संघ। आगे बढ़ते हैं। आगे है आपके सामने संविधान के प्रारंभ में मौलिक कर्तव्यों की संख्या कितनी थी? यानी कि जब शुरू शुरू में मौलिक कर्तव्य का जो प्रावधान आया था तो उस टाइम मौलिक कर्तव्य की संख्या कितनी थी? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि दस। शुरू शुरू में जो है मौलिक कर्तव्यों की संख्या दस हुआ करती थी। लेकिन अब आपको बताना है कि वर्तमान समय में भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों की संख्या कितनी है, ये आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ग्यारह, ठीक है। अभी वर्तमान समय में मौलिक कर्तव्यों की संख्या ग्यारह है, जो कि दो हज़ार दो ईस्वी में जुड़ा है, ठीक है। इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा। ईस्वी बहुत ही मायने रखता है फ्रेंड्स। मैं आगे चल करके कुछ क्वेश्चंस में, कुछ क्वेश्चंस के बाद ये भी बताऊंगा, वो भी क्वेश्चंस आएगा कि ये ग्यारहवां संविधान यानी कि ग्यारहवां जो मौलिक अधिकार, मौलिक कर्तव्य है वो कब जुड़ा है, ठीक है। लेकिन मैं यहाँ पे बता दिया आप लोगों को कि मौलिक कर्तव्य जो है ग्यारहवां जो जुड़ा हुआ है, दस के बाद जो ग्यारह हुआ वो दो हज़ार दो में जुड़ा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अगले अगला है, भारतीय संविधान में किसकी अनुशंसा पर मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया? ये बहुत बार एसएससी के एग्ज़ाम में और रेलवे के एग्ज़ाम में, साथ ही साथ पुलिस के एग्ज़ाम में रिपीट हुए हैं, तो इसको आपको समझ के अच्छे से जाना है। देखिए भारतीय संविधान में जो मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था फ्रेंड्स, वो जो है स्वर्ण सिंह समिति के अनुशंसा पर जोड़ा गया था। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, आपको कन्फ्यूज़न नहीं होना है, यानी कि आपको कन्फ्यूजन नहीं होना है कि ये सभी कौन कौन से हैं, आपको सीधा याद रखना है स्वर्ण सिंह समिति, ठीक है। चलिए आगे है, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य को कब जोड़ा गया? बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग मेरा वीडियो देखे होंगे तो आप लोग अच्छे से बता पाएंगे कि भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य को कब जोड़ा गया। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 1976 में। 1976 में जो है मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था, ठीक है, इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा। अगला है, मौलिक कर्तव्यों को किस संशोधन में निर्धारित किया गया, यानी कि कब जो है मौलिक अधिकार को जोड़, मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया, किस संविधान संशोधन में। तो आपको याद रखना है कि जब मैंने आपको ईस्वी बताया 1976, तो 1976 किस संविधान संशोधन से जुड़ा हुआ है, तो आपको बताना है बयालीसवें संविधान संशोधन, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट होगा। बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 में ही मौलिक कर्तव्य को संशोधन यानी कि मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था, ठीक है, इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा। कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं तो आप लोग इसे ध्यान में रख करके जाइएगा और रिवीजन कर लीजिएगा, ठीक है। जब एग्ज़ाम आ जाए नज़दीक, जब एग्ज़ाम आप देने लगो, यानी कि आपका अगर डेट हो 10 दिन पहले, तो आपको सभी वीडियो को रिवीजन कर लेना है, ठीक है। मैं रिवीजन वीडियो आपके लिए लेकर के आऊँगा जब भी कोई किसी भी चीज़ का डेट आएगा तो, ठीक है। अगला है क्वेश्चन क्या, अगला है संविधान के किस भाग में मूल कर्तव्य को जोड़ा गया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, भाग से क्वेश्चंस बहुत बार पूछे गए हैं। तो मौलिक जो कर्तव्य हैं उनको भाग 4 के क में जोड़ा गया है, ठीक है। कभी कभी क्या होता है फ्रेंड्स, आपको ये जो क है, क वाला जो ऑप्शन है वो नहीं देख करके सीधा आपको भाग 4 देगा, ठीक है। भाग 4 के अलावा अगर भाग 4 क नहीं दिया रहेगा तो आपको सीधा बोलना है भाग 4 में इसे जोड़ा गया है, ठीक है। लेकिन अगर आपको ऑप्शन में भाग 4 क मिले तो आपको इसे ही टिक करना है, क्योंकि एक्चुअल में जो मूल कर्तव्य है वो भाग 4 के क में जोड़ा गया है, ठीक है। इसे अलग से जोड़ा गया था कब, 1976 में जोड़ा गया था ना, इसीलिए इसे क, क के रूप में लिखा गया है। अच्छा, भाग 4 में तब क्या है, तो भाग 4 में आपका है नीति निर्देशक तत्व। क्या है, नीति निर्देशक तत्व जो है भाग 4 में है, जो कि मूल कर्तव्य को बाद में जोड़ा गया 1976 में। आपको आपने देखा ऊपर में कि जब बयालीसवें संविधान संशोधन हुआ तो उसी के तहत जो है मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था, ठीक है। जब मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया तो इस तरह से भाग तो पहले ही मतलब कि हो गया था 4 क, यानी सॉरी भाग 4 तो पहले ही हो गया था। अब इसे जोड़ना था तो क्या किया गया, अलग से एक क का प्रावधान कर दिया गया, यानी कि 4 क बना दिया गया और उसी में मूल कर्तव्य को रखा गया, ठीक है। उम्मीद है कि आप लोग समझ गए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्य की चर्चा की गई है। अब बात आ गई आपके सामने अनुच्छेद। मैंने आपको ऊपर में बताया भाग, भाग कौन था, तो भाग था आपका 4 का क, ठीक है। भाग 4 क में मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था। अच्छा, भाग 4 क में जोड़ा गया था तो किस अनुच्छेद में है ये, तो अनुच्छेद है आपका इक्यावन A, option number A right होगा। यहाँ पे देखिए 4 क में जोड़ा गया, यानी कि इसको 4 ए भी बोल सकते हैं फ्रेंड्स। क्या बोल सकते हैं इसे, 4 ए भी बोल सकते हैं। और अनुच्छेद की बात करें तो इक्यावन ए है, ठीक है। इक्यावन क रहे या ए रहे, बात एक ही है, ठीक है। तो इक्यावन ए में इसे जोड़ा गया है अनुच्छेद में, ठीक है। चलिए अगला है, भारतीय संविधान में उल्लेखित मौलिक कर्तव्य किसके लिए है? यानी कि आपको चार ऑप्शन दिया गया है, इसमें से किसके लिए जो है संविधान में उल्लेखित मौलिक कर्तव्य को दर्शाया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, भारतीय नागरिकों के लिए। अब आपके समझ में ये नहीं आ रहा होगा, कई बच्चे जो ऑप्शन नंबर ए टिक किए होंगे। देखिए बोला क्या गया ऑप्शन नंबर ए में कि सभी व्यक्ति के लिए, यानी कि सभी व्यक्ति, यानी कि जो भी व्यक्ति आए भारत में आए, तो क्या उसके लिए सभी के लिए मौलिक कर्तव्य लागू होता है? नहीं, वो सिर्फ सभी नागरिकों के लिए, मतलब जो भारत के नागरिक हैं, सभी नागरिक से मतलब है कि जो केवल भारत के नागरिक हैं उनके लिए मौलिक कर्तव्य का प्रावधान है, ठीक है, सभी व्यक्ति के लिए नहीं। सभी व्यक्ति से यहाँ पे मतलब यह हो जाता है फ्रेंड्स कि अगर कोई व्यक्ति विदेशी भी आते हैं भारत घूमने या कुछ भी करने, तो आपको जो है वहाँ पे लागू नहीं होगा आपका मौलिक कर्तव्य, वो सभी व्यक्ति के लिए नहीं होगा, बल्कि वो नागरिक के लिए होगा। सभी नागरिक जो भारत की नागरिकता प्राप्त कर चुके हैं उनके लिए जो है मौलिक कर्तव्य का प्रावधान है, ठीक है, यानी कि भारत में रहने वाले सभी नागरिकों के लिए मौलिक कर्तव्य के लिए उल्लेखित है। अगला है, मौलिक कर्तव्यों की अवहेलना करने वालों को क्या किया जाता है? यानी कि किसकी व्यवस्था है? दंड देने की व्यवस्था, दंड दे, की दंड देने की नहीं व्यवस्था, या कुछ विशेष मामलों में दंड देने की व्यवस्था, या फिर अधिनियम बना करके दंड देने की व्यवस्था, क्या है आखिर? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि दंड नहीं देने की व्यवस्था है, ठीक है। अगर आप मौलिक कर्तव्य की अवहेलना करते हैं तो आप जो है आपको कोई भी दंड नहीं दिया जाएगा, ठीक है। अगर आप लोग कहोगे कि मौलिक कर्तव्य से कुछ बातें आपको मैं बता दूं तो मैं बता सकता हूं कि मौलिक कर्तव्य जो है कितने हैं और कौन-कौन से हैं, ठीक है। या नहीं तो आप लोग एक बार बुक देख लेना, ठीक है, क्योंकि इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता है वो कि कौन-कौन से मौलिक कर्तव्य हैं। फिर भी आप लोग बुक में जो है या गूगल में सर्च करके देख लेना कि अभी जो ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं वो ग्यारह मौलिक कर्तव्य कौन-कौन से हैं। मैं तो आपको लास्ट वाला बता दूंगा, ठीक है, कि ग्यारहवां कौन सा जुड़ा था, बाकी आप दस पढ़ लेना, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा एक मौलिक कर्तव्य नहीं है, ये आपसे पूछा गया है, ठीक है। मौलिक कर्तव्य कौन सा नहीं है, तो आप देख रहे होंगे ये तीनों जो है एक समान है, ठीक है, तीनों जो है एक समान है, जबकि चार नंबर जो है यानी कि ऑप्शन नंबर डी तीन, ये जो है तीनों से असमान है, ऐसे भी आप लोग पकड़ सकते हैं। तो करों की अदा अदायगी जो है ये मौलिक कर्तव्य नहीं है, ठीक है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन एक मौलिक कर्तव्य नहीं है, ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हुए हैं, ठीक है, तो आपको ध्यान से एक बार देख करके जाना है। तो इसमें क्या बोला गया है, तो इसका ऑप्शन नंबर सी राइट होगा, धर्मनिरपेक्ष का पालन करना ये मौलिक कर्तव्य के अंतर्गत नहीं आता, बाकी ये तीनों जो है आता है, ठीक है। अब अंतिम क्वेश्चन है आपके लिए, यहाँ पे मैं आपको कुछ समझाऊंगा तो आप लोग ध्यान से सुनिएगा। अगला है, ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य जो है वो जुड़ा, वो कब जुड़ा है? तो मैंने आपको ऊपर में ही बताया था दो हज़ार दो ईस्वी, तो इसका right answer option number C दो हज़ार दो होगा। अब चलिए मैं आपको ये बताता हूँ कि ये जो ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य जुड़ा है वो कौन सा जुड़ा है। देखिए आपने नाम सुना होगा, क्या नाम सुना होगा कि जो छः से चौदह वर्ष के बच्चे होते हैं उनके लिए जो है जो प्राथमिक जो शिक्षा होती है उनके लिए अभिभावक को कहा गया है कि उनको जो है प्राथमिक शिक्षा देना अनिवार्य है छः से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए। वो आपका मौलिक कर्तव्य के अंतर्गत आता है, जिसे ग्यारहवां जो है मौलिक कर्तव्य माना गया है और इन्हें दो हज़ार दो ईस्वी में जोड़ा गया था।
ठीक है, इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा, इसको नहीं भूलना फ्रेंड्स, ये जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम की दृष्टि से। ठीक है, इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा। अच्छा, ये जोड़ा का किस किस यानी किस संशोधन में था, तो छियासवां संविधान संशोधन हुआ था, उसी के तहत इसको जोड़ा गया था। ठीक है, इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा 2002 ईस्वी में कि सभी माता पिता को छः से ग्यारह वर्ष, छः से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए आपको जो है प्राथमिक शिक्षा देना अनिवार्य कर दिया गया था, आवश्यक कर दिया गया था। ठीक है, तो यही सब क्वेश्चंस था जो कि एग्जाम में काफ़ी बार पूछे गए थे। उम्मीद है जो मौलिक कर्तव्य से मैंने आपको क्वेश्चंस कराए वो आपको पसंद आई होगी। पसंद आखिर आना भी चाहिए क्योंकि यहाँ से ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, रिपीट होते हैं, तो आपको ये याद करके जाना है। अगर आपको वीडियो में कुछ भी लगा, कुछ ऐसा जो आपको बोलना चाहिए, आपको शेयर करना चाहिए मेरे साथ, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। साथ ही आपको ये भी बताना कि आपको ये ब्लैक वाला पसंद है या फिर वाइट वाला बैकग्राउंड। ठीक है, आप ये जो ब्लैक वाला बैकग्राउंड देख रहे हैं तो ये आपको पसंद है या फिर वाइट वाला, ठीक है, ये भी आपको कमेंट कर देना है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।